नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Students पे। फ्रेंड्स, आज हम eduteria द्वारा यह जो करंट अफेयर वार्षिक अंक प्रकाशित किया गया है, इसमें हम आज बात करने वाले हैं और इसमें आपका 2022 से लेकर 2023, जो कि अभी September का महीना चल रहा है और 30 September को आपका पेपर है, तो पूरे एक वर्षों का जो करंट अफेयर है, जितना राष्ट्रीय और ख़ास करके बिहार के संदर्भ में जो भी घटनाएं हुए हैं उन सभी घटनाओं पे हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे। तो यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं September 2023 से, ठीक है, और September 2022 तक हम चर्चा करेंगे। हो सकता है प्यारे साथी कि इसका क्लास कम दो पार्ट में आ सकता है, क्योंकि ज़्यादा बड़ा हो जाएगा फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। एक सरकरी नज़र में यहाँ देख लीजिएगा आप सभी, क्योंकि अब दिन बहुत ही कम है, मात्र आपका 15-20 दिन बचा हुआ है, तो थोड़ा सा आपको क्लास को 2-3 बार कम से कम देखना होगा। और किसी भी प्यारे साथी को पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यह क्लास। September 2000 की हम घटना, 2023 की घटनाओं पे हम पहले बात करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है कि 1 September 2023 से केंद्र सरकार, ध्यान से सुनना है, ने जीएसटी बिलों में वृद्धि के लिए मेरा बिल मेरा अधिकार योजना की शुरुआत की है। इस योजना का जो शुरुआत करने का जो कारण रहा है वो क्या कारण रहा है, तो याद रखना है इस योजना के जरिए सिर्फ 200 रुपये की खरीदारी करके क्या कर सकते हैं, तो 1 करोड़ रुपए तक के कैश प्राइज जीतने का मौका मिल सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा योजना का नाम है, तो याद रखना है मेरा बिल मेरा अधिकार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। हाल ही में सार्वजनिक उद्यम विभाग ने राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स को क्या दिया गया है, तो नौ रत्न की दर्जाएं दी गई है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। यह सभी जो घटना है September 2023 की हम बात कर रहे हैं, तो आपसे 100% पूछने की संभावनाएं हैं। आगे बढ़ते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने नई दिल्ली में a point a heritage 2.0 programme की शुरुआत की है और इसका उद्देश्य क्या रहा है, तो याद रखना है भारत की सांस्कृतिक धरोहर की संरक्षण करना था, ठीक है। इसके तहत इंडिया हेरिटेज ऐप और आपका एक और है क्या, तो ई प्रॉमिस पोर्टल को लॉन्च भी किया गया है, ठीक है। तो ये दो आपको पोर्टल भी याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे। हाल ही में आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास को global finance centre bank report card 2023 में ए प्लस रेटिंग से सम्मानित किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है और ये 100% पूछने की संभावना है।
देखिए करेंट अफेयर जरूर से आप लोग पकड़ बनाइए, करेंट अफेयर जितना हो सकता कीजिए, यही आपको कटअप में नाम लाएगा। ठीक है, आप देखें शिक्षक भर्ती का जो करेंट अफेयर था, कितना ज़्यादा करेंट अफेयर चलाया गया, कितना ज़्यादा हर चैनल पे चलाया गया है, फिर भी पता नहीं कहाँ से करेंट अफेयर बीपीएससी पूछती है कि मतलब पता नहीं चल रहा था। तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग को प्रिपेयर रहना होगा साथियों। एनसीईआरटी तथा यूनेस्को द्वारा बच्चों के स्वास्थ्य एवं कौशल पर आधारित पुस्तक, पुस्तक का नाम क्या है? लेट्स मूव फॉरवर्ड विकसित किया गया है, जिसमें केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में लॉन्च किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट अगर बात करें, नेक्स्ट है केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय द्वारा तमिलनाडु कन्याकुमारी जिले में थेपा थेपापट्टनम फिशिंग हार्बर से क्या किया गया है? तो याद रखना है इसमें सागर परिक्रमा के आठवें चरण की शुरुआत की गई है। महत्वपूर्ण है, याद रखना है आप सभी को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा छत्तीसगढ़ से रायपुर में राज्य स्तरीय कार्यक्रम सकारात्मक परिवर्तन वर्ष की शुरुआत की गई है। किनके द्वारा की गई है? अब आपके क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पे कि सकारात्मक परिवर्तन वर्ष किस राज्य में शुरुआत की गई है? तो छत्तीसगढ़ से रायपुर। और किनके द्वारा किया गया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। हाल ही में केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव पर चर्चा विचार करने के लिए एक समिति का गठन किया है, जिसके अध्यक्ष कौन है? तो याद रखना है हमारे भारत के पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी को बनाया गया है। और याद रखना है इस जो समिति का सदस्य होंगे वो कितने होंगे? तो आठ सदस्यों को इसमें चयन करना है। आठ सदस्यों के इसमें नाम दिए गए हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही चर्चा में था। हंड्रेड परसेंट संभावना है कि ये पूछे जा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चर्चा में अभी भी है। आगे बढ़ते हैं। बांग्लादेश में 2024 में होने वाले महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में कनाडा की डेनियल मेक मेक गेही किसी भी अंतर्राष्ट्रीय मैच में भाग लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनेगी। महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि बीपीएससी हो या फिर कोई भी आयोग हो, पहला और अंतिम चीज खास करके पूछती है। यहाँ पे पहली क्या कर रहा है, ट्रांसजेंडर की बात की जा रही है, वो कौन है? तो याद रखना है डेनियल मेक गेही है, ठीक है, तो इनको आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। इसरो के अहमदाबाद अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र में क्या हुआ है? तो मछुआरों की सुरक्षा के लिए नाभ मित्र उपकरण विकसित किया गया है। इसका परीक्षण केरल के नींदकारा में किया जाएगा। अब आपसे पूछा जाएगा कि नाभ मित्र क्या है, तो आप क्या बताएंगे? नाभ मित्र जो है ये मछुआरों की सुरक्षा के लिए एक यंत्र है, एक उपकरण है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कहता है त्रिपुरा सरकार ने ग्रामीण इलाकों में महिलाओं के लिए पिंक शौचालय निर्माण करने की घोषणा की है। किस सरकार ने की है? त्रिपुरा सरकार ने की है। महत्वपूर्ण है।
केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने क्या किया है? तो याद रखना है तमिलनाडु के कहाँ पे, तो कोई बूट में, कोई बूट में स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री शन पुष्प शेट्टी की प्रतिमा का अनावरण मतलब अनावरण किया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता ने कवक के महत्व को उजागर करने के लिए क्या किया है? तो याद रखना है फुनगा अभियान की शुरुआत की है। अब आपसे पूछा जाएगा फुनगा अभियान की शुरुआत किस लिए की गई है? तो साथियों याद रखना है संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता के द्वारा की गई है। किस लिए की गई है ये बात क्या है? तो याद रखना है कवक के महत्वता को, कवक के महत्वता को जानने के लिए किया गया है, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री जो हैं इनके द्वारा नई दिल्ली में एनसीईआरटी के तिरसठवें संस्था स्थापना दिवस पर एनसीईआरटी को डीम टू बी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये कंफर्म पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। तो एन एन जो अपना जो एनसीईआरटी है, इस एनसीईआरटी को किस चीज़ का दर्जा मिल गया है? तो डीम टू बी यूनिवर्सिटी का दर्जा मिल चुका है। किस स्थापना वर्ष में मिला है? तो तिरसठवें स्थापना दिवस के अवसर पर दिया गया है, ठीक है। हाल ही में असम में राज्य के सबसे लंबे लगभग 2.63 किलोमीटर क्या किया गया है? तो नी, नीलाचल फ्लाईओवर का उद्घाटन किया गया है, ठीक है, ये आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट है जल शक्ति मंत्रालय के जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग ने लघु सिंचाई योजनाओं पर छठी गणना रिपोर्ट जारी की है। किसने की है छठी गणना रिपोर्ट? तो जल शक्ति मंत्रालय, जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग के द्वारा किया गया है, ठीक है। इस योजना के अगर बात की जाए तो इस रिपोर्ट के अनुसार इक्कीस पॉइंट तिरानवे मिलियन, जो कि हम अगर बात कर ले तो चौरानवे पॉइंट आठ प्रतिशत जो है या क्या है तो भूजल और एक पॉइंट इक्कीस मिलियन जो कि पाँच पॉइंट दो प्रतिशत जो है सहती जल की योजना का लक्ष्य रखा गया है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट महीना की हम बात कर रहे हैं तो अगस्त के अगस्त 2023 की हम चर्चा करेंगे। September 2023 में जो भी अभी तक के घटना थे सब हम बात कर चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं अगस्त 2023 की ओर। जल शक्ति मंत्रालय ने क्या किया है तो जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग के लघु सिंचाई योजना पर छठी, जो कि अभी हम ऊपर हम लोग देख चुके हैं, छठी गणना रिपोर्ट जारी की गई है, ये हम लोग ऊपर देख चुके हैं। आगे बढ़ते हैं।
एक सेकेंड, चलिए, कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, इनके द्वारा क्या किया गया है, महत्वपूर्ण है क्योंकि कानून में हमेशा बदलाव देखे जाते रहे हैं। 25 अगस्त 2023 को नई दिल्ली में न्याय तक तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए क्या किया है, तो टेली लॉ और न्याय बंधु ऐप को एकीकृत करने वाला टेली लॉ जो कि 0.2 लॉन्च किया है। किस लिए किया गया है, अब आपसे यहाँ पे ये नहीं पूछा जाएगा कब किया गया है, पूछा जाएगा ये टेली लॉ 0.2 लॉन्च का उद्देश्य क्या है। तो प्यारे साथियों, टेली लॉ और न्याय बंधुत्व ऐप का जो एकीकरण के लिए जो उद्देश्य है वह यह है क्या, तो न्याय तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए आम आदमियों को, आम नागरिकों को। इसमें आम नागरिक एकल पंजीकरण और टेली लॉ के एकल प्रवेश द्वारा माध्यम से क्या करा जाएगा, तो कानूनी सलाहकार दिया जाएंगे, कानूनी सहायता दी जाएगी, कानूनी प्रतिनिधित्व और ये सभी चीज़ प्राप्त किए जाएंगे हर व्यक्तियों के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्टेट ऑफ इंडियाज वर्ल्ड क्या है, स्टेट ऑफ इंडियाज वर्ल्ड, तो यह रिपोर्ट के अनुसार पिछले सात वर्षों में क्या किया गया है, तो 359 जो है अलग-अलग प्रजातियों की अगर हम बात कर लें तो इसमें अलग-अलग प्रजातियों में, में परिवर्तन के मूल्यांकन के आधार पर, ठीक है, 40% क्या की गई है, तो गिरावट दर्ज की गई है। किस रिपोर्ट के आधार पर, तो याद रखना है स्टेट ऑफ इंडियाज वर्ल्ड के रिपोर्ट के आधार पर यह दर्ज की गई है। भारत में पिछले 30 वर्षों में 338 प्रजातियों के पक्षियों की संख्या में बदलाव का अध्ययन भी किया गया है, जिसमें 60% प्रजाति की क्या है, तो तापमान में गिरावट देखी गई है। महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। पुणे स्थित कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग, जिसको हम सीएमई भी कहते हैं, हाल ही में 5 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र के कार्यान्वयन के माध्यम से भारत का पहला कार्बनिक नेगेटिव, नेगेटिव गैरिसन बन चुका है। महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा आप लोग इसको याद रखेंगे। कहाँ है, तो पुणे में एक स्कूल है, एक हम कॉलेज कह लें एक प्रकार से, नाम क्या है, तो कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग है। ठीक है, ये आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने क्या किया है इन्होंने, तो याद रखेंगे इनके द्वारा central mechanical engineering research institute Durgapur द्वारा विकसित पहला स्वदेशी ए tractor C M S R Prima T T two या फिर टी डबल हम कह लें, इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसको थोड़ा सा आप लोग ये, या, थोड़ा सा हिंदी में नाम टफ है तो आप इस नाम को याद रख सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं।
आगे है राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने माइक्रोसाइट पहल के तहत मिजोरम की राजधानी में पहला आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की क्या की है, तो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्च की है। पहला है, याद रखिएगा पहला है और कंफर्म है। यहाँ से आपको क्वेश्चन मिलेंगे, लिख कर ले लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर की जो श्रेणी है इसमें इंदौर जो है यह क्या रहा है, तो शीर्षक स्थान पर रहा है, जो कि लगातार कई वर्षों से यह रिकॉर्ड दर्ज की जा रही है। 15 अगस्त 2023 को भारत ने अपना 77वां स्वतंत्रता दिवस मनाया है और इस वर्ष की विशेष थीम जो रहा है वह क्या था, तो राष्ट्र प्रथम सदैव प्रथम। यह क्या था, तो अपने स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिवस का यह थीम था, ठीक है, याद रखिएगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तत्व तत्वावधान में केंद्रीय पशुपालन और डेयरी मंत्री जो कि श्री परमोत्तम रूपाल ने गुजरात का बाईपन बाजपन शिविर के साथ साथ ए हेल्प जो कि पशुधन उत्पादन के स्वास्थ्य और विस्तार के लिए मान्यता प्राप्त एजेंडे पे क्या किया है, तो कार्यक्रम का अनावरण किया है, याद रखेंगे। 9 अगस्त को केरल विधानसभा ने सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किए हैं और यह प्रस्ताव जो है केंद्र सरकार के आधिकारिक तौर पर राज्य का नाम के, केरल के बदले क्या कर दिया गया है, तो केरलम करने का आग्रह किया गया है। याद रखना है आप सभी को, यह हम कर रहे हैं क्या, तो अगस्त 2023 की घटनाओं पर चर्चा। और भारतीय रिजर्व बैंक जो कि आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने केंद्रीय वेब पोर्टल जिसको हम क्या कहते हैं, तो यूडगाम के भी कहते हैं, ठीक है, इसकी क्या कही है, तो इसके तहत सूचना तक पहुंचने का प्रवेश यह लॉन्च किया गया है और इसका उद्देश्य जो होगा लोगों को विभिन्न बैंकों में उनकी लावारिस जो जमा या फिर खातों की खोजने में मदद करी जाएगी। जैसे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो खास करके थोड़ा सा कम मतलब उनके पास एक प्रकार से कहते हैं कि थोड़ा सा कम मध्यम वर्ग के मिडिल क्लास के लोग होते हैं जो थोड़ा सा कम पढ़े लिखे होते हैं, खासकर उनका क्या होता है तो कहीं कहीं गांव वाँव में जाके कोई बैंक खोलवा दिया, लेकिन क्या हो जाता है ना कि उनका खाता ही खो गया, उनको पता ही नहीं कि मेरा बैंक का खाता क्या है, मेरा खाता नंबर क्या है, तरह तरह का चीज़। तो इस तरह से ये क्या हो सकती हैं, अपने खाता की सभी जानकारी को वह प्राप्त कर सकते हैं, इस तरह से याद रखना है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने उदयपुर में राष्ट्रमंडल संसदीय संघ जिसको हम सीपीए भी कहते हैं, इसके नौवें भारत क्षेत्र सम्मेलन का उद्घाटन किया है इन्होंने, याद रखना है। और हाल ही में कैबिनेट ने सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल पर एक लाख एक लाख ई बसों द्वारा सिटी बस संचालन को बढ़ाने के लिए पीएम ई बस सेवा की मंजूरी दी गई है। और याद रखना है, यह जो पीएम ई बस सेवा की मंजूरी है यह हर राज्य को दिए जाएंगे। लगभग अगर मेरे हम सही हैं तो लगभग आठ या दस की बात की गई है, क्योंकि हम दो तीन दिन पहले ही, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, दो तीन दिन पहले ही हम इसको कहीं देखे थे, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा हम यहाँ पे आपको याद करवा रहे हैं। गोवा मुफ्त इन विट्रो फर्टिलाइजर्स, ठीक है, क्या है तो गोवा मुफ्त इन विट्रो फर्टिलाइजर्स उपचार की शुरुआत करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। महत्वपूर्ण है, पहला राज्य भारतीय कौन सा बना है तो गोवा। किस क्षेत्र में तो याद रखना है विट्रो फर्टिलाइजर्स के क्षेत्र में। और यह फ्री आईवीएफ सुविधा के लिए मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने गोवा मेडिकल कॉलेज की क्या की है, बांसुरी के सहायता प्रजनन तकनीकी और अंतर्गर्भ गर्भीय गर्भाधान के साथ इस सुविधा का शुभारंभ किया है, तो याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्या, तो आप नेक्स्ट है आपका flight flood watch mobile app. ये क्या है, फ्लड वॉच मोबाइल ऐप क्या है, तो यह केंद्रीय जल आयोग के द्वारा ये लॉन्च किए गए हैं। इसका उद्देश्य क्या होगा, सबसे ज़्यादा तो आपको उद्देश्य ही जानना है, ठीक है, तभी आप क्वेश्चन को सही कर पाएंगे। उद्देश्य है बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में लोगों को सात दिनों तक वा क्या करना है, तो वास्तविक समय में बाढ़ की स्थिति की जानकारी और पूर्ण अनुमान प्रदान करना है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे अगर बात हम बात कर ले तो खास करके अगर बिहार के दृष्टिकोण से देखा जाए तो उन क्षेत्रों के लिए जो उत्तर बिहार, तो उत्तर बिहार तो आपको पता होना चाहिए जो सीमांत का क्षेत्र है खास करके, तो वहाँ पे हमेशा बाढ़ की संभावनाएं रहती है थोड़ा सा। तो एक तरह से कहा जाए अगर सच में यह ऐप काम करता है तो काफ़ी अच्छा होगा हर क्षेत्रों के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है तमिलनाडु सरकार और रेजिंग प्रमोशन प्राइवेट लिमिटेड ने चेन्नई में 3.5 किलोमीटर नाइट स्ट्रीट सर्किट का शुभारंभ किया है। इस पर रात्रि दौड़ की आयोजन की जाएगी और यह भारत और दक्षिण एशिया का पहला स्ट्रीट सर्किट बन गया है। महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको तुलना किया जा रहा है भारत और दूसरे मतलब अंतर्राष्ट्रीय एक प्रकार से आईआर की घटना भी देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप समझ सकते हैं, ठीक है। भारत के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर के नियंत्रण रेखा पर आखिरी गांव दत्ता गांव में भारत ब्रिज का उद्घाटन किया है, जो कि 115 फीट लंबे इस पुल का नाम क्या रखा गया है, तो वीर चक्र विजेता मेजर भगत सिंह की याद में इस भगत ब्रिज रखा गया है, इसका नाम भी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है मिस वर्ल्ड 2023, जो कि इकहत्तरवां क्या था आपका संस्करण यह रहा था और 8 सितंबर 2023 को भारत के श्रीनगर में कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में आयोजित किए गए थे। केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज्य मंत्री गिरिराज सिंह ने नई दिल्ली में आयोजित एक समारोह में मंत्रालय की वार्षिक क्षमता निर्णय निर्माण योजना का शुभ शुभ आरंभ किया है। ठीक है, किस चीज़ का किया गया है? तो मंत्रालय की वार्षिक क्षमता, मतलब किसी भी मंत्रालय की जो वार्षिक क्षमता क्या होगा, यह योजना प्रारंभ किया गया है किनके द्वारा? तो याद रखना है गिरिराज सिंह के द्वारा, जो कि कौन है? तो केंद्रीय ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्री हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सचिव श्री श्री अलकेश कुमार शर्मा ने केरल के मेजर विलेज कोची में ग्रामीण ग्राफिन अरोरा कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? इस कार्यक्रम का जो लक्ष्य है वह ग्राफीन प्रौद्योगिकी के नवाचार और व्यावसायीकरण को बढ़ावा देना है। क्या करना है? तो व्यावसायीकरण को बढ़ावा देना है। ठीक है, एनसीईआरटी ने कक्षा तीन से बारह तक के लिए पाठ्यक्रम और पुस्तकों को अंतिम रूप से देने के लिए क्या किया है? तो याद रखना है निपा, जो कि हम कह सकते हैं I N I E P A के संचालन महेंद्र चंद्र पंत की अध्यक्षता में एक 19 सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। इस समिति का कार्य क्या होगा? तो इन इंफोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन सुधार मूर्ति जो होंगे, यह आपको याद रखना है मशहूर गायक शंकर महादेवन और प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष जो होंगे, ये सभी क्या होंगे? तो इन सदस्यों में शामिल होंगे। और याद रखना है बीके देवरॉय भी इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो यह कुल कितने सदस्य होंगे इसमें? 19 सदस्य हैं, जो कि ये जितने नाम आप देखे हैं ये प्रमुख व्यक्ति हैं, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ और भारत के आयुष मंत्रालय ने 17 से 18 वर्ष, सॉरी, 17 से 18 अगस्त को गुजरात के गांधीनगर में पारंपरिक चिकित्सा पर वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। इस तरह का यह पहला शिखर सम्मेलन था। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने यात्रियों को सड़क पर मोटर वाहन इस्तेमाल करने के बजाय मेट्रो की सवारी का क्या किया विकल्प चुनने से कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने में उसका योगदान को बताने के लिए कार्बन लाइट मेट्रो ट्रेवल नाम की एक क्या की है, शुरुआत की है। महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा याद रखिएगा किस लिए की गई है, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। मेट्रो शिक्षा कौशल विकास उद्यमी मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान और आपका केंद्रीय मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने संयुक्त रूप से 3 अगस्त 2023 को study in India portal launch किया है। इसके जरिए अंतर्राष्ट्रीय छात्र छात्राओं को देश के शिक्षण संस्थाओं में दाखिल से जुड़े हर जानकारी उपलब्ध की जाएगी। ठीक है, जो भी जैसे भारत के जो भी स्टूडेंट हैं लेकिन वो कहीं बाहर में पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, तो उस अवस्था में अगर वो अपने भारत में किसी भी विश्वविद्यालय में नामांकन लेना चाहते हैं किसी कोर्स में, तो उनको यहाँ से जानकारी प्राप्त होते रहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को भारतीय चुनाव आयोग ने मतदाता जागरूकता और शिक्षा अभियान के लिए अगले तीन वर्षों के लिए क्या किया है, तो अपना नेशनल आइकन बनाया है। नेशनल आइकन बनाया गया है, याद रखना है, महत्वपूर्ण है। जी ट्वेंटी ऑर्केस्ट्रा जिसमें बीस जी ट्वेंटी सदस्य देशों और आमंत्रित देशों के 101 संगीतकार और गायक ने भारत के वाराणसी में सुंदर वसुधा नामक अपने प्रदर्शन के दर्शकों को क्या किया है, तो मंत्रमुग्ध कर दिया है, याद रखना है। ठीक है, और यह भी आपको याद रखना है, कल का एक महत्वपूर्ण न्यूज है क्या, तो जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी ना होकर क्या हो गया, ट्वेंटी वन हो गया। ठीक है, क्योंकि इसमें एक दक्षिण को दक्षिण अफ्रीका या थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिएगा आप लोग, किसी एक सदस्य को जोड़ा गया है, थोड़ा सा आप लोग यहाँ देख लीजिएगा। देश का पहला एआई स्कूल शांतिगिरी विद्या भवन केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में खोला गया है। कहाँ खोला गया है? तिरुवनंतपुरम में। ठीक है, एआई क्या है, तो एआई इंटेलिजेंस एक प्रकार से जो होता है ना वो है। ठीक है, पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आपका 22 अगस्त की तिरुपुरम के शांतिपुरम विद्या भवन में एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल का उद्घाटन किया है। ठीक है, तो महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा आप याद रखेंगे। महाराष्ट्र सरकार ने टाटा ग्रुप के मान मा, मानद चेयरमैन रतन टाटा को राज्य के पहले उद्योग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और महाराष्ट्र सरकार ने साल के प्रतिनिधित्व उद्योग रत्न पुरस्कार करने की फैसला की है। ठीक है, मुंबई में हुई मिस दीवा, याद रखिएगा थोड़ा सा मिस दीवा प्रतियोगिता में क्या हुआ है, तो श्वेता शारदा ने मिस दीवा यूनिवर्सिटी यूनिवर्स 2023 का जो है खिताब प्राप्त की है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है एनईपी 2020 की तीसरी वर्षगांठ पर अखिल भारतीय शिक्षक समागम 2023 का उद्घाटन पीएम मोदी के द्वारा किया गया है। और नई दिल्ली ने भारत मट एक प्रकार से कहा जाए तो मंडपन में किया गया है। ठीक है, कहाँ पे किया गया है यह, तो मंडपन में किया गया है। यह कहाँ पे है, तो यह नई दिल्ली के भारत मंडपन एक प्रकार से समझ लीजिएगा। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री और थे, इसको आप लोग याद रखिएगा। जो इसका है क्या है, इसका नाम पूरा आपको याद रखना है, भारत साक्षरता कार्यक्रम जो है इसका प्रतीक चिन्ह रखा गया था। ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने 1 अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश जल पर्यटन एवं साहसिक खेल नीति 2023 को मंजूरी दी है। किसने दी है आपसे पूछ लेगा, तो उत्तर प्रदेश कैबिनेट के द्वारा दिया गया है, जिसका उद्देश्य है राज्य को पानी पर्यटन और एडवेंचर स्पोर्ट्स स्थल बनाना। ठीक है, भारत नेपाल ने शिक्षा जल आपूर्ति और स्वच्छता सुविधा पर क्या किया है, आधारित चार समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर या फिर समझौता किया है। ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा, पूछे जाएंगे। पिछड़ा वर्ग के उप वर्गीकरण के लिए गठित रोहिणी आयोग इंपॉर्टेंट है, बहुत बार हम कई बार आपको करंट अफेयर चैनल पर करवाए हैं तो बताए हैं। रोहिणी रिपोर्ट ने अपनी रिपोर्ट 2021 जुलाई 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की को सौंपा था। और रोहिणी आयोग का गठन जो हुआ है कब हुआ है, अक्टूबर 2017 में किया गया था। इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, तो न्यायमूर्ति जी रोहिणी ने किया था, इसलिए इसको रोहिणी रिपोर्ट कहा गया है। आगे बढ़ते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 अगस्त को अमृत भारत योजना के तहत 508 रेलवे स्टेशनों के क्या किया है, तो पूर्ण विकास की आधारशिला रखी है, जिसका मुख्य उद्देश्य है यात्री की सुविधाओं में सुधार करना। ठीक है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने क्या किया है, तो नई दिल्ली में नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय M S M I expo और शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया है। ये आप लोग जरूर से बताइएगा, कई बार हम करवा चुके हैं कि इस 508 रेलवे स्टेशन में बिहार का कितने रेलवे स्टेशन इसमें शामिल है, ये आपको comment में ज़रूर से बताना है। ठीक है, नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के सभी सरकारी अस्पताल में मुफ्त इलाज और अन्य स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध करने का निर्णय राज्य मंत्रिमंडल ने लिया है। इस योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा संचालित दो लाख चार सौ सॉरी दो हज़ार चार सौ अट्ठारह अस्पताल और चिकित्सा केंद्र पर मुफ्त सुविधाएं उपलब्ध होगी। ठीक है, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा। एक्चुअली में करंट अफेयर का जो होता है तो हम अचानक अभी हम रेडी नहीं थे और हम लेकर आए हैं पढ़ा, हम पहले से हम इसको एक सरसरी नज़र में नहीं देखे थे, वो इसलिए नहीं देख पाए क्योंकि अब अभी आपके पास समय नहीं है और जल्द से जल्द आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाने बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम थोड़ा सा जल्दी में आ गए हैं। ठीक है, कल से आपको बेहतर ढंग से शेड्यूल वाइज आपको सब कुछ मिलेगा। संचार मंत्रालय के तहत दूरसंचार विभाग 7 अगस्त से भारत इंटरनेट उत्सव मना रहा है। कब से? तो 7 अगस्त से मना रहा है। और इस उत्सव का उद्देश्य जो है लोगों के जीवन में क्या करना, तो इंटरनेट द्वारा लाए गए परिवर्तन के बारे में विभिन्न सशक्त वास्तविक जानकारी और कहानियां के झांसा करना है, याद रखिएगा। पर्यटन मंत्रालय ने टिकाऊ और जिम्मेदार पर्यटन स्थल को विकसित करने का उद्देश्य से क्या किया है, तो स्वदेश दर्शन 2.0 के तहत उत्तर प्रदेश में प्रयागराज और नेमिस नैमिषारण्य को विकास स्थल की पहचान की है। तो ये आप लोग याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं तो वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग जो कि महत्वपूर्ण है, यही व्यय विभाग के द्वारा सब कुछ देखरेख किए जाते हैं। वित्त मंत्रालय में महत्वपूर्ण यह विभाग है और इस विभाग ने सरकार और सरकारी उपकरण के लंबित संविदा संबंधित विवादों को प्रभावी ढंग से निपटाने के लिए क्या किया है, तो विवाद से विश्वास टू, जो कि क्या है, विवाद से विश्वास टू का योजना की शुरुआत की है। ठीक है, इस योजना की घोषणा केंद्रीय बजट 2023-24 में केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट है आपका सीबीएसई ने एक से बारहवीं तक की सभी कक्षाओं में स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा अनिवार्य कर दिया है। महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। सीबीएसई ने आपसे पूछ देगा कि अब कि किसके द्वारा एक से बारहवीं तक सभी कक्षाओं में स्वास्थ्य की और शारीरिक अनिवार्य कर दिया गया है। आपको दे देगा Bihar board, CBSE board, ICSE board, इस तरह से भी फंसाया जा सकता है, तो थोड़ा सा आप लोग प्रिपेयर रहिएगा। आगे है, भारत में वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने प्रोजेक्ट टाइगर, महत्वपूर्ण है, काफ़ी चर्चा में रहा था, प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट को मिला दिया है। इस नए डिवीजन का नाम क्या रखा गया है, तो प्रोजेक्ट टाइगर एंड एलिफेंट रख दिया गया है। ठीक है, दोनों जो अलग-अलग योजना थी, इन योजनाओं को एक साथ मिलाकर एक नाम कर दिया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिन्हा द्वारा 108 पंखुड़ियों वाले कमल के फूलों की एक नई किस्म नमो 108 का अनावरण किया गया है। कमल इस किस्म को लखनऊ में स्थित नेशनल टेक्नोलॉजी research इंस्टीट्यूट ने विकसित किया था। तो आपको याद रखना है, आपसे पूछ देगा कि नमो 108 जो है इसका विकसित कहाँ पे किया गया था, तो प्यारे साथी यह आपका कहाँ लखनऊ में एक जो है संस्था है, वहाँ पे नेशनल टेक्नोलॉजी research इंस्टीट्यूट के नाम से इसके द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट है, हाल ही में गैर लाभकारी इंटरनेट सो, सोसाइटी द्वारा जारी प्लस इंटरनेट रेजिलियंस इंडेक्स के अनुसार भारत इंटरनेट लचीलेपन के मामले में दक्षिण एशिया क्षेत्र में छठा स्थान पर रहा है। आगे देख लेते हैं, थोड़ा सा और भी इसके बारे में जानकारी है। चलिए यहीं तक था। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं भारत के प्रमुख न्यायाधीश जो कि सीजीआई जिसको हम कहते हैं, जो कि अभी वर्तमान में कौन है, डीवाई चंद्रचूड़ हैं। ठीक है, इन्होंने 7 अगस्त को घोषणा की कि हिंसाग्रस्त मणिपुर में उपचार स्पर्श प्रदान करने के लिए सुप्रीम कोर्ट जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति गीता मित्तल की अध्यक्षता में उच्च न्यायालय के 3 पूर्व न्यायाधीश की एक महिला समिति की नियुक्ति होगी। ठीक है, जो मणिपुर में जो एक घटना हुई थी, जो मतलब थोड़ा सा बेशरम वाला घटना था, भारत के लिए बहुत ही यह दुखित घटना था कहा जाए तो। वर्तमान स्थिति की अगर हम बात करें तो बहुत ही शर्मिंदा घटना था। उस घटना को फिर से क्या किया जाएगा, तो फिर से उस पर पूरी तरह से एक जांच समिति बैठाई गई है। किसके द्वारा, तो आप याद रखेंगे सीजीआई चंद्रचूड़ के द्वारा 7 अगस्त को यह घोषणा किया गया था। इस घटना, घटना स्थल की पूरा तरह से क्या करना, तो पूरी जांच पड़ताल करना, जिसके अध्यक्षता किसको मिली है, तो साथियों इसको याद रखना है आपको, गीता मित्तल को मिला है, ठीक है। और इनके साथ और भी कुछ सहयोगी दल हैं, कुछ सहयोगी सदस्य हैं, ये भी आप याद रखिएगा। 7 अगस्त 2023 को बिहार में जी ट्वेंटी सदस्य देशों के सम-, समर्पित टुगेदर we art नामक एक विशेष कला प्रदर्शित पटना के बिहार संग्रहालय में शुरू की गई है। महत्वपूर्ण है, पटना के संदर्भ में है, इसलिए प्रदर्शनी 2 महीने तक चलेगी और 7 अक्टूबर 2023 को समाप्त होगी। मतलब याद रखना है यह कब चालू हुआ है, 7 अगस्त को। अभी वर्तमान में भी प्रदर्शनी क्या है तो प्रारंभ है, और यह समाप्त कब होगी, 7 अक्टूबर को होगी। राजस्थान सरकार ने हाल ही में शासन में सुधार और प्रशासनिक कार्यों में केंद्रीकरण सॉरी विकेंद्रीकरण के उद्देश्य के लिए 19 नए क्या किए हैं जिले और 3 नए सभाएं बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी की है। अब आपसे यहाँ फिर से क्वेश्चन बनेगा कि किस राज्य सरकार के द्वारा नए 19 नए जिले और 3 नए सभाएं बनाने की घोषणा की गई है, तो साथियों यह राजस्थान सरकार के द्वारा बनाने की घोषणा की गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 5 अगस्त 2023 को नई दिल्ली के प्रगति मैदान, महत्वपूर्ण है, प्रगति मैदान में पुस्तकालय महोत्सव 2023 का उद्घाटन किया है। इसमें संस्कृति मंत्रालय पुस्तकालय की बंद अलमारी से किताबों का विरासत को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए 2 दिवसीय पुस्तकालय महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया था। तो सारे के सारे आज के क्लास में आपको पूरा निचोड़ पीडीएफ मिलेगा, पूरा निचोड़ क्लास मिलेगा, पूरा निचोड़ इन्फॉर्मेशन मिलेगा। साथियों याद रखना है आप सभी को कि जितना हो सके आप शेयर कीजिएगा और थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिएगा। देखिए एक दिन में आपको नहीं याद होगा, ये बात याद रखिएगा। सबसे खुशी की बात है कि यह यूट्यूब पे आपको मिल रहा है, तो आप इसको 2 बार, 3 बार, 4 बार जितना चाहे देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अमेजन इंडिया ने श्रीनगर की डल झील पर देश का पहला तैरता हुआ I have Spain stall launch किया है, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा वर्मा शर्मा ने अमृत वृक्ष आंदोलन वेब पोर्टल एवं मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, जो कि अमृत वृक्ष आंदोलन एक क्या है, तो एक पहल है जिसका उद्देश्य 17 सितंबर 2023 को व्यक्तियों द्वारा राज्य भर में करोड़ों व्यवसाय रूप में वृक्षारोपण पौधा लगाना है, ठीक है। कब लगाना है, 17 सितंबर को लगाना है, ठीक है। हर घर तिरंगा अभियान जो कि 13 से 15 अगस्त तक देश भर में चलाया गया। इस अभियान का उद्देश्य क्या था, तो व्यक्तियों को अपने आवास पर गर्व से राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शित करने के लिए प्रेरित किया जाए, ठीक है, याद रखिएगा। और यह भारतीय रिजर्व बैंक जो है इसके इंटरनेट से वंचित या कमजोर सिग्नल वाले इलाकों में क्या किया जाएगा, तो यूपीआई लाइट वॉलेट के जरिए ऑफलाइन भुगतान की अवस्था जो है व्यवस्था की जाएगी, जिसमें राशि 200 से बढ़कर 500 रुपये की गई। देखिए अब देखिए जहाँ पे क्या है तो जहाँ पे इंटरनेट की कमी है, अब बिना इंटरनेट के तो यूपीआई यूज नहीं हो सकता, आप सबको पता होगा। तो वैसे इलाकों में क्या किया गया है भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा, तो वैसे इलाकों में ऑफलाइन मतलब भुगतान करने का एक तरीका ढूंढा गया है, जिसमें आप दो सौ से पाँच सौ रुपये तक क्या कर सकते हैं, तो आप यूपीआई के माध्यम से लेन देन कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है रक्षा परीक्षण अवसर रचना योजना के तहत भारत का पहला ड्रोन सामान्य परीक्षण केंद्र कॉमन टेस्टिंग सेंटर तमिलनाडु में स्थापित किए गए हैं, जिसका अगर हम बात कर ले तो यह श्री पेरम्बदूर के पास वलम वडगल के पास यह स्थित है। और यह आपको याद रखना है कहाँ पे है, तो S I P C T O प्रौद्योगिकी पार्क में, जो कि जीरो टू पॉइंट थ्री एकड़ में, ठीक है, लगभग यह स्थापित किए गए हैं। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट है अगस्त 11 अगस्त दिल्ली के केंद्रीय मंत्री और सांसदों की हर घर तिरंगा बाइक रैली का क्या हुआ था, तो उपराष्ट्रपति जगदीश धनखड़ ने हरी झंडी दिखाई थी। ठीक है, ये आपको याद रखना है, लेकिन ये सब नहीं पूछे जाएंगे, जो सच ही में पूछने की संभावना है हम वही बताएंगे आपको। ठीक है, कर्नाटक उच्च न्यायालय ने केंद्र को तीन महीने के भीतर भारत में हवाना सिंड्रोम की संभावना की जांच करने का निर्देश दिया है। हवाना सिंड्रोम क्या है, तो मानसिक स्वास्थ्य लक्षणों के एक समूह को संदर्भित करता है। इसमें आमतौर पर बिना किसी बाहरी शोर के कुछ आवाज़ सुनाई पड़ती है, जिसमें चक्कर, सिरदर्द, ये सब, ये सभी क्या है, तो ये सब डिसीज का कारण है। आगे बढ़ते हैं, CBI Akademi Interpol global Akademi network की दसवीं सदस्य बना है। ठीक है, क्या है, तो ये दसवीं सदस्य बना है। देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग, राष्ट्रपति राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा अगर हम बात कर ले तो यहाँ ध्यान सुनिएगा, भोपाल में भारत के लोक और जनजातीय अभिव्यक्तियों के राष्ट्रीय महोत्सव उत्कर्ष सॉरी उपसर्ग और अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव उन्मेष का उद्घाटन किया गया है। किनके द्वारा किया गया है, तो भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। ठीक है, तेलंगाना के उद्योग और आईटी मंत्री के टी रामा राव ने हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज लॉन्च किया है। महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये सभी नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन ये सभी देश के बारे में है, पहला है, पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। रेलवे का न्यू अरावली स्टेशन, सो क्या है यहाँ पे देख लीजिएगा, न्यू अमरावती स्टेशन है जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। यहाँ पे भूसावल डिवीजन का पहला स्टेशन मध्य रेलवे का तीसरा पिक स्टेशन बन गया है, क्योंकि पिक स्टेशन ऐसा स्टेशन है जो कि पूरी तरह से महिला कर्मचारी के क्या द्वारा क्या होता है, तो प्रतिबंध किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, द्रौपदी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन सांस्कृतिक केंद्र नई दिल्ली में आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन टी रामा राव के शताब्दी वर्ष के अवसर पर सौ रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया। महत्वपूर्ण है। अब आपसे पूछ दिया जाएगा कि जो सौ रुपये का स्मारक सिक्का है यह किस अवसर पर जारी किया गया था, तो प्यारे साथियों आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जो कि इनका क्या है, तो इनका इनके शताब्दी वर्ष पर किया गया था। किनके द्वारा, तो भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। 16 अगस्त के जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत नई दिल्ली से हुई और इसकी शुरुआत सत्यजीत रे की पांथेर पंचाली की स्क्रीनिंग से हुई थी, ये भी आप याद रखिएगा। वित्त मंत्रालय ने ऑयल इंडिया लिमिटेड को महारत्न की श्रेणी में अपग्रेड करने की मंजूरी दी है। महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न आने की संभावना है। तेरहवीं महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम बन गया है और बारहवीं महारत्न कंपनी जो कि हम कह लें यह आपका ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, देश के लिए अपना जीवन न्यौछावर करने वाले वीरों को श्रद्धांजलि देने के लिए 9 अगस्त 2023 से 30 अगस्त 2023 तक देशव्यापी मेरी माटी मेरा देश अभियान चलाया गया था। महत्वपूर्ण है क्योंकि वीरों की बात की जा रही है यहाँ पे, कंफर्म है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पूछे जाएंगे आपसे कि मेरी माटी मेरा देश अभियान कब चलाया गया था और किस लिए चलाया गया था, तो वीरों की श्रद्धांजलि देने के लिए चलाए गए थे, जो कि 9 अगस्त 2023 से 30 अगस्त 2023 तक यह चला था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो कहता है हिमाचल प्रदेश सरकार ने भारी बारिश के कारण मानव जीवन और संपत्ति को हुए नुकसान को देखते हुए पहाड़ी राज्यों को क्या किया है, तो प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया है। अब आपसे पूछेगा किस राज्य सरकार के द्वारा प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है। बारिश के कारण जीवन और संपत्ति को नुकसान पहुंचने के कारण इस प्रकार से आपका क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है, तो वह आपका हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों और मछली पकड़ने वाले समुदाय के लिए समुद्र मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। किसके द्वारा? महत्वपूर्ण है। समुद्र मोबाइल ऐप लॉन्च जो किया गया है इसका उद्देश्य आपसे पूछेगा तो क्या बताएंगे, तो याद रखना है यहाँ पे आपको नाविकों और मछली पकड़ने वाले समुदाय के जानकारी के लिए यह क्या किया गया है, इस ऐप को लॉन्च किया गया है। ठीक है, ऐप का नाम क्या है आप याद रखिएगा। राजमार्ग यात्रा ऐप, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, जो कि इसका उद्देश्य क्या हो गया, तो राजमार्ग का उपयोग करने वाले लोगों के अनुभव को बेहतर बनाने का इसका उद्देश्य होगा। नशीली दवाओं के खतरे से लड़ने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कोलकाता में ब्रह्मा कुमारी जीत ब्रह्मा कुमारी जीत द्वारा आयोजित नशा मुक्त भारत अभियान के तहत मेरा बंगाल व्यसन मुक्त बंगाल अभियान की शुरुआत की थी। और पीएम यशस्वी छात्रवृत्ति योजना 2023 राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा जारी किया गया था। इसका उद्देश्य था क्या, तो देश के ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, गैर अधि अनुसूचित और खाना बदोश और, और मतलब जो थोड़ा सा क्या मतलब, मल, कह सकते हैं हम, तो आप थोड़ा सा इन श्रेणी के जो बच्चे हैं इनको क्या किया जाएगा, तो 9 से 12 तक के छात्रों को क्या किया जाएगा, तो इनको scholarship के माध्यम से मेधा सूची दिए जाएंगे। ये आपको याद रखना है। ये मेरे ख्याल से नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये काफ़ी पुराना हो चुका है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जुलाई का, जुलाई हम जुलाई के महीने की हम कल बात करेंगे। ठीक है, आज थोड़ा सा हम काफ़ी लंबा क्लास हो चुका है तो जुलाई महीने की कल बात करेंगे। साथियों यहाँ पे याद रखिएगा कि आपको पूरा अभी काफ़ी दिन है, आज तारीख कितना है, तो आज आपका 10 September है, अभी आपका 20 दिन पूरा पूरी बचा हुआ है और 20 दिन में हम इतना बेहतर आपको करंट अफेयर देंगे, इतना बेहतर, सिर्फ यही बुक नहीं, जितने बुक है मार्केट में सब हम आपको देंगे। बस करना क्या है, तो थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा अगर कुछ गड़बड़ हुआ हो तो प्लीज़ आप comment कर दीजिएगा, नेक्स्ट क्लास से हम 100% सुधारने की कोशिश करेंगे। लेकिन याद रखना है आपको साथियों कि अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमें और भी प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए आप शेयर कीजिएगा, थोड़ा मेरा भला हो जाएगा, और प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और comment. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, कल और मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, नए उत्साह के साथ। जय हिंद, जय भारत।